तो देखिए फ्रंट्स हमने क्रोश्य से आस्तिन की सिलाई कर दिया है ये एक फंदा बढ़ गया है तो इसको भी हम चड़ा देगा है क्रोश्य से बुनाई करने से ये फाइदा होता है कि हमें अपना थ्रेट कारना नहीं पड़ता है अब हम इस फ्रंट पार्ट को भी साथ में ले लेते हैं अब हम बॉर्डर के छे फंदों को हम उल्टा बुनेंगे अब हम रॉंक साइड में हैं पहले फंदे को हम ऐसे नीच वाइस लाई जालेंगे उन अपनी उल्ट करेंगे और शे सभी फंदों को हमें उल्टा बुन लेना है अब हम बॉर्डर के पास आ गया है तो यहां पे हमने बटन होल बनाया था तो इसे हम देखिए ऐसे उल्टा बुनेंगे और देखिए इतना बड़ा होल हो गया जिससे आसाने से हमारा बटन घुज जाएगा तो यह हमने सभी फंदों को उल्टा बुन ले आए अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ अब बॉर्डर के हम छे फंदों को पहले फंदे को ऐसे नीजवाइस लाई डालेंगे अपनी ओर कर लेंगे फिर शेस-पास फंदों को उल्टा बुनेंगे यह हमारे बॉर्डर के फंदे हो गए अब हम दूसरी ओरून करेंगे यहां से हम अपना पैटरन डालना शुरू करेंगे तो यहां पे हम अपना दूसरा कलर अटैच करेंगे और दूसरे कलर के उन से तीन फंदा सीधा एक दू और इस थर्ड को हम ऐसे अ डपेट्टे जाएंगे ताकि यह बद जाए चोथे फंदे को स्लिप करनाया थी तीन फंदा सीधा तो चोथे फंदे को स्लिप करना है इन ही चार फंदो को हमें पूरी सलाई में दोराना है तीन फंदा सीधा, चोथे फंदे को स्लिप करना है तीन फंदा सीधा, और चोथे फंदे को स्लिप करना है तो मैं पूरी लाइन कम्प्लीट करके आपको दिखाते हैं देखिए फ्रेंट्स हमारे डिजाइन को के लिए चाहिए चार के मल्टिपल फंदे और एक फंदा एक्स्ट्रा और हमारे सलाई पे है 116 फंदे तो या तो हम 119 फंदे हम कर ले या फिर 115 फंदे तो हम 115 फंदे करेंगे यानि की दो फंदों को एक साथ लेके 1 फंदा घटा दे रहा है ताकि डिजाइन अच्छी तरह सेट हो जाए देखिए हमारा डिजाइन अच्छी तरह से ठो गया है एक फंदा स्लिप करने पाद लास्ट में तीन फंदे बचे हैं और यह बॉर्डर के फंदे हैं तो यहां पर हमें अपना मेन कलर लगाना पड़ेगा क्योंकि हमें साथ-साथ बॉर्डर बुर्णना है तो हमने अपना एक फ्रेट लगा लिया अब इन से इस फंदो को छे फंदो को हमें उल्टा बुना है अब हम आजाते हैं रॉंग साइड में पहले फंदे को हम नीट वाइजर से स्लिप करेंगे और अब शेष फंदो को उल्टा बुनेंगे बॉर्डर के फंदे हम उल्टा बुन लेंगे इसको हम ऐसे क्रॉस कर देंगे ताकि यह आपस में बद जाए और अब फिर हम अपने रिजाइन को कायम रखेंगे यानि हम बुन्य हुए फंदे को सीधा बुनेंगे और स्लिप की हुए फंदे को स्लिप करेंगे उसके पहले हमें उन को अपनी उर करना है उन दूसरी उर और बुने हुए फंदे को सीधा बुन माँआए उन अपनी उर इसी तरह करते हुए बुनान रिजाइशं कर देंगे देखिए फ्रेंड्स बुनते हुए हम बॉर्डर के पास आगे हैं तो जभी भी हम बॉर्डर के पास आएंगे इन दोनों धागों को हम ऐसे क्रॉस करेंगे वरना ये दोनों पार्ट अलग-अलग हो जाएंगे तो देखिए इसको ऐसे मैंने इसके उपर चढ़ाया और अब हम बॉर्डर के फंदों को उल्टा बुनेंगे इससे ये बद जाएगा वरना दोनों पार्ट अलग-अलग हो जाएंगे तो फिर इसकी सिलाई करने हम पड़ेगी अब हम सामने की तरफ आ गए पहले फंदे को नीटवाई स्लिप करेंगे उन अपनियों पांच फंदा हम उल्टा बुनेंगे तो ये हो गए बार्डर के छे फंदे और अब हमें यहां से अपना डिजाइन डालना है तो देखिए एक फंदा हम सीधा बुनेंगे एक फंदे को अगले फंदे को स्लिप करेंगे यानि तीन फंदों में से दूसरे फंदे को हम स्लिप करेंगे और अब अगले तीन फंदे ये हमारा स्लिप किया हुआ फंदा है फंद आए उसके दोनों साइंड वाले पंद है इन तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे सीधा बन लिया सिधा यूज अब देखिए यह यह बी से वाला पंद इसे हमें स्लिप करना है स्लिप करने के लिए हमेशा ऐसे पर्ल वाइज ही हम स्लाइड डालेंगे नेक्स्ट तीन फंदे हम सीधा बुनेंगे अगले फंदे को हमें स्लिप करना है तो इन ही चार फंदों को दूर आते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट करनेंगे डिजाइन के चौथी लाइन में हमें सभी फंदों को उल्टा बुन लेना है बुने हुए फंदों को भी उल्टा और स्लिप किये हुए फंदे को भी उल्टा सभी फंदों को हमें उल्टा बुन लेना है यह building special तो हमरा चार line complete हो गया है और इस लाइन में फिर हम अपने दूसरे color के उने से बनाई करेंगे तो पहले star को सीधा बनेंगे next star को देखे यह जो जिससे हमने slip किया था इसे वापस slip करेंगे और यह 3 star का सीधे बनेटे अने वापस हम सीधा बनेगे देके इसे क्या होगा कि यह design दोनुद डिजाइन के बीच में आ रहा है अब फिर इसे slip करेंगे पिर ये next तीन पन्दे जो है किसे हम सीधा बुने जो कि रिफ करतों करेंगे फिर थैन सीधा यानी हमारे चार पन्दे का प्टरन फिस्द शुरू होजाएगा यहां से चार फंदा सीधा, नेक्स फंदा स्लिप करना वाला फदा देखे, यह है जो हमने पिछली डिजाइन में स्लिप किया था, वही हमारा स्लिप करने वाला फंदा रहे था, तो तीन फंदे को सीधा बुनना है, चौते फंदे को स्लिप करना है, तीन फंदे को सीधा बु यह अच्छी तरह बद जाए अब फिर उन अपनी और करेंगे और प्राइमरी कड़र के थागे से सबी फंदों को उल्टा पूलेंगे जभी भी हम बॉर्डर के पास आएंगे हमें यह करना ही होगा पहले फंदे को नीट वाइस करेंगे फिर उन अपनी और फिर पांच फंदे उल्टे और अब फिर हमें दोनों धागों को क्रॉस करना होगा इसे दूसरी तरफ दागा करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है उन अपनी और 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 फंदे को सीधा बुनना है इसी तरह बुनते हुए हम लाइन कम्प्रीट कर लेंगे देखिए फ्रेंट्स हम डिजाइन के साथवे लाइन पे आ गए हैं पार्डर के फंदे बुनने के बाद हम अपने प्राइमरी कलर के उन से ही तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक यह जो स्लिप किया था फंदा है यह दो और तीन और बुने हुए तीन फंदों में से बीच का फंदा हमें स्लिप करना है फिर तीन फंदा सीधा और बीच का फंदा हमें स्लिप करना है फिर तीन फंदा सीधा और दिजाइन के बीच का फंदा हमें स्लिप करना है तो इन ही चार फंदों को दूर आते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करेंग और wrong side से सभी फंदे उल्टे तो देखिए friends ये दो design complete होने जा रहा है तो ऐसे ही हम 13 design complete करेंगे तो 13 design complete करके मैं आपको दिखा रहे हूँ दो design ये complete होने जा रहा है ऐसे ही एक दो ऐसे ही हम 13 design complete करेंगे तो 13 design complete करके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स तेरा डिजाइन कम्प्लीट हो गया है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और तेरा तेरे डिजाइन कंप्लीट हो गया है और मैंने देखिए एक दो तीन चार पांच धारी सामने से और चार धारी देखिए एक दो तीन चार यानि नौ लाइन का बॉर्डर बना लिया है और अब यह हमारा दसमा लाइन है तो हमने तेरे डिजाइन बनाया Laz 3 डिजाइन कंप्लीट होने के बाद मैंने नौ लाइन का बॉडर बना लिया है और यह दसमा लाइन है और ॉर्ण तो जब हम उल्टी तरफ उल्टा उल्टा बुन के बॉडम बनाते हैं यानु दोनों तर और ठाइल उल्टी तरफ से करते हैं, इससे क्या होता है कि हमारा जो लास्ट लाइन है वह बहुत ही क्लियर आता है, देखिये ंडालेटा इस फंदे को एक साथ लेते जाएंगे और उल्टा विरते जाएंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा उल्टा जाएंगे इस फंदे को भी 22 लाइम में चाहाए एक और फंदा लिया और दो फंदो को एक साथ लेते हुए उल्टा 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 अब दस फी लाइन में हम सबी फंदो को क्लोज कर रहा हैं बाइंड ओफ कर रहा है इस तरह उल्टी तरफ से घटाने से यह हमारी घटाई बहुत ही क्लेन आती है तो हम दो-दो फंदो को एक साथ लेते जाएंगे और उल्टा बुनते हुए सब भी फंदो को क्लोज कर देंगे घटाई हम बहुत ही धीले हाथ से नहीं करेंगे वरना जूला जाएगा तो मैं सारे फंदे घटा के आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंस घटाई कैसे हुई है अब मैं आपको स्वेटर दिखाती हूँ तो देखिए friends, sweater इस तरह बनके तयार हुआ है, सामने से यह ऐसा दिखाई दे रहा है, और पीची से ऐसा है, आशा है आपको पसंद आया होगा, आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, थेंक्स फर वाचिंग,